नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme C21Y vs Realme Nazo 35G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो C21Y में 6.48 इंच जबकि Nazo 35G में 6.4 इंच की लेंथ मिलती है जोकि C21Y से कम है बात करें तो C21Y में 2.99 इंच जबकि Nazo 35G में 2.94 इंच की विड्थ मिलती है जोकि C21Y से कम है बात करें थिकनेस की तो C21Y में 0.36 इंच जबकि Nazo 35G में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो C21Y में 200 ग्राम्स जबकि Nazo 35G में 185 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही इपस LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.5 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन C21Y में 720 by 1600 और Nazo 35G में 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio C21Y में 81.59 प्रतिशत जबकी Nazo 35G में 83.92 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो C21Y में 270 प्रतिएंच जबकी Nazo 35G में 405 प्रतिएंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो C21Y में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, माक्रो कैमरा, मिनी कैमरा देखने को मिलता है और नाजो 35G की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, माक्रो कैमरा, डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो C21Y में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 5 different features मिलते है और नाजो 35G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो C21Y में Mali G52 जबकी नाजो 35G में Mali G57MC2 मिलता है चिप सेट की बात करें तो C21Y में Unisoc T610 और नाजो 35G में MediaTek Dimensity 700 MT6833 मिलता है बात करें RAM की तो C21Y में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 3GB 4GB की RAM मिलती है जबकी नाजो 35G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB 6GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो C21Y में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 32GB 64GB की storage मिलती है जबकी नाजो 35G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB 128GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो C21Y में up to 256GB जबकी नाजो 35G में up to 1TB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो C21Y में दो variant देखने को मिलते है जो कि 3GB RAM 32GB storage के साथ 8,999 रूपीज 4GB RAM 64GB storage के साथ 9,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें नाजो 35G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो कि 4GB RAM 64GB storage के साथ 15,999 रूपीज 6GB RAM 128GB storage के साथ 15,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Gons यानि की फायदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 3 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में नाजो 35G आगे है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में नाजो 35G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले competitor फोन की बात करें तो उसमें Realme Nazo 30 है जो की 12,499 रुपे में मिलता है दूसरा Realme C21 है जो की 7,999 रुपे में मिलता है तीसरा Realme Nazo 30 ए है जो की 8,249 रुपे में मिलता है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Realme C11 है जो की 7,690 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना